हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी at home beauty maintenance routine जो बहुत ज़्यादा budget friendly है और बहुत इजीली आप फॉलो कर सकते हो। कुछ तो मैं मंथली फॉलो करती हूँ, कुछ वीकली और कुछ तो रोज़। तो शुरू करते हैं Hair spa से। वन मंथ ऑलरेडी हो चुका है मेरा हेयर कलर करवाते हुए, पर एक बार भी मैंने Hair spa कराया नहीं। तो आज Hair spa के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं प्लम का हेयर मास्क। ये ड्राई डैमेज फ्रीजी हेयर के लिए बहुत अच्छा है। तो इसको यूज़ करने से पहले एक दिन पहले मैंने अच्छे से हेयर को वॉश कर लिया था ताकि कोई भी डर्ट रहे तो रिमूव हो जाए। कोई भी स्पा करने से पहले हेयर वॉश करना इम्पॉर्टेंट होता है। और अभी मैं हेयर मास्क बहुत अच्छे से अपने हेयर पे अप्लाई करूँगी और एंड में जो हेयर रहता है वो वैसे भी थोड़ा सा ड्राई रहता है, तो उसमें मैं थोड़ा सा थिक लेयर लगाऊंगी ताकि थोड़ा सा हाइड्रेट रहे। और इसको मैं एक से डेढ़ घंटा में रख दूंगी एंड स्पा कैप मैं waxing करने के बाद यूज़ करूँगी। वैसे मैं waxing फुल बॉडी में मंथली करती हूँ। मेरा हेयर ग्रोथ कुछ ज़्यादा है because hormonal problem, तो मैं सेविंग भी कर लेती हूँ नीड के अकॉर्डिंग। वैसे हॉट waxing अच्छा होता है, बट हॉस्टल में जब फर्स्ट ईयर में थी मैं, तब मेरा स्किन एक बार जल गया था, तो डर के मारे मैं खुद से ट्राई नहीं करती हूँ, पर पार्लर से मैं कभी-कभी कर लेती हूँ। पर सोच रही हूँ चार साल हो गया है, क्यों ना अपना डर को थोड़ा सा ओवरकम करके एक बार ट्राई करूँ। वैसे ये जो वैक स्ट्रिप आता है ये भी बहुत ही ईजी होता है यूज़ करना और बहुत ही झटपट हो जाता है, कोई झंझट भी नहीं रहता है। तो इससे भी बहुत अच्छे से हेयर रिमूव हो जाता है, तो मैं इसको भी कर लेती हूँ। बट ये मैं मंथ में एक बार ही करती हूँ, बाकी waxing नहीं करती हूँ, सेविंग कर लेती हूँ। waxing करने के बाद अब मैं यूज़ करूँगी Hair spa कैप। इस कैप को लेते हुए मुझे चार साल हो गया है, अभी तक ये अच्छा सही सलामत चल रहा है और बहुत ही रिजनेबल प्राइस में भी मिलता है और ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। आप हेयर ऑयलिंग करो, स्पा करो, घर पे ही सब कुछ हो जाता है, बहुत अच्छे से स्टीम करता है। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, आप जब भी करो दस मिनट ही रखो या फिर पाँच मिनट रखो, उससे ज़्यादा नहीं। एंड जब भी यूज़ करो तुरंत बाद आप शावर मत लेना, क्योंकि पूरा गर्म रहता है आपका हेयर और बहुत जल्दी से ठंडा भी लग जाता है। मुझे तो मेरे साथ ऐसा एक दो बार हुआ है, इसलिए मैं अभी नहीं करती हूँ। मैं अब एक घंटा ऐसा नॉर्मल छोड़ दूंगी, उसके बाद नॉर्मल टेम्परेचर के बाद शावर लूँगी। जब भी मैं waxing करती हूँ हमेशा मेरा ऐसे ही रैश निकल जाता है बॉडी पे। मेरा स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और ये एक से डेढ़ दिन रहता है, उसके बाद ये ठीक होता है। अब मैं अपने नेल्स को ग्रूम करूँगी। मैं जब कॉलेज में थी तब हमेशा लॉन्ग नेल्स होता था, पर अब नहीं है क्योंकि मेरे पास पेट्स है और उन लोगों को भी टेक केयर करना होता है। नेल्स रहता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। और मैं मिनिसो से एक क्यूट सा नेल कटर लेके आई थी, सॉरी कटर, <laughs> यस।
और कितना ज़्यादा क्यूट है ना। और मेरे पास पेट्स है तो देखो यहाँ पे लोगो भी है उनका पाँव का। और मुझे अभी छोटा छोटा नेल्स रखना भी बहुत पसंद है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लीन लगता है और बहुत अच्छा भी लगता है। आप में से किस किस को छोटा या फिर किस किस को लॉन्ग नेल्स पसंद है कमेंट करके बताना, ताकि मुझे भी तो पता चले आप लोगों का पसंद क्या है। अब मैं अपना फेस एंड आईब्रो सेव करूँगी। और जब से हार्मोनल प्रॉब्लम शुरू हुआ है तब से 10 दिन में एक बार मुझे सेविंग करना होता है क्योंकि हेयर ग्रोथ इतना ज़्यादा हो जाता है कि अपर लिप में तो मुच्छे निकल के आती है। एंड मेरा स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो हमेशा मैं एलोवेरा जेल या फिर जो सेविंग जेल आता है वो भी मैं लगा लेती हूँ ताकि स्मूथली जो भी ब्लेड यूज़ कर रहे हो वो चले, कोई भी कट ना लगे और रैशेज और इरिटेशन भी ना हो। एंड आईब्रो को भी जब भी करती हूँ थोड़ा सा आराम से धीरे से देखेंगे, जो मेरा सेव है उसमें ही मैं आराम आराम से करती हूँ और फेस में भी जो भी रहता है वो भी अच्छे से निकल जाता है। सेविंग करने से फेस क्लीन भी लगता है, जो भी प्रोडक्ट हम लोग लगाते हैं वो अच्छे से पेनिट्रेट होता है। एंड जब भी आईब्रो आप सेव करोगे तब ध्यान से करना क्योंकि इसमें आपका सेव भी ख़राब हो सकता है। तो जितना सारा मेरा डर्ट्स और गंदगी था वो निकल गया है। एंड उसके बाद अब टिश्यू से मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आफ्टर सेविंग आप अपनी स्किन का कैसे टेक केयर कर रहे हो, क्योंकि ये प्रोसेस आपको फॉलो करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। एंड उसके बाद मैं आइसिंग करूँगी, पर देखो क्या हुआ, आइसिंग मैं लेने गई थी तो ऊपर में ही इतना ज़्यादा बर्फ़ जम गया और वो ओपन भी अभी नहीं हो पाएगा, उसको थोड़ा देर रुकना पड़ेगा। तो मैं ऊपर से ही जो आइस लगा हुआ था उसी से ही अपने फेस को मैं थोड़ा सा मसाज कर रही हूँ। आइसिंग करने का बेनिफिट तो बहुत ज़्यादा है, जैसे कि एक्ने, पफी आईज और आपका अगर डार्क सर्कल्स हो तो ये सारी चीज़ रिड्यूस होता है और स्किन को बहुत ज़्यादा हेल्दी रखता है, ग्लोइंग रखता है। अब मैं क्ले मास्क यूज़ करूँगी तो यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का ग्रीन क्ले मास्क यूज़ कर रही हूँ। हंड्रेड परसेंट प्योर है, नेचुरल है, कोई भी केमिकल्स नहीं है, केमिकल फ्री है, तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैं दही यूज़ कर रही हूँ और ये दही था फ्रिज में रखा हुआ था तो इसको लगा के ही मज़ा आ गया, बहुत ही ठंडी ठंडी लग रही थी। और ये क्ले मास्क आपका स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, रिड्यूस करता है ब्लेमिश को और आपका अगर एक्ने होता है उसको भी हील करता है, एक्सफोलिएट करता है स्किन को और स्किन को पोर्स को टाइट करता है। सनबर्न अगर होके है तो उसको भी रिमूव करने में और हेल्दी स्किन को रखने में हेल्प करता है। इसको मैं पंद्रह मिनट रखूँगी, तब तक मेरे पास टाइम है। तो अभी मैं यहाँ पे फूड स्क्रबर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि आज मैंने waxing किया था। जिस दिन मैं waxing करती हूँ उसमें उस दिन बॉडी में मैं कोई भी स्क्रबर यूज़ नहीं करती हूँ। तो यहाँ पे मैं कॉफ़ी और यहाँ पे शुगर का स्क्रबर और थोड़ा सा ऑयल मैंने लिया था कोकोनट, अच्छे से इसको मैं स्क्रब करूँगी, इससे डेड सेल भी रिमूव हो जाएगा और मेरा फुट थोड़ा सा ड्राई है, डिहाइड्रेट होके था, वो भी रिमूव हो जाएगा। अभी सन टैन बहुत ज़्यादा होता है तो आप हफ्ते में दो दिन कर सकते हो। और इसको अगर आप ड्राई प्लेस में करोगे तो नीचे भी जो गिर जाता है ना उसको भी आप रीयूज़ कर सकते हो, तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। मैं वॉशरूम में नहीं कर रही हूँ, आप लोग वॉशरूम में करो क्योंकि ये थोड़ा सा मेसी भी हो सकता है, तो आपको जैसा कंफर्टेबल लगे आप वैसे कर सकते हो। पंद्रह मिनट हो चुका है, अब अपना फेस मास्क को मैं रिमूव कर लूँगी। उसके बाद मैं नोज स्ट्रिप लगाऊंगी। ये नोज स्ट्रिप मैं लेके आई थी मिनीसो से। आई होप इसका रिजल्ट अच्छा हो, अच्छे से वर्क करे, क्योंकि मिनीसो का प्रोडक्ट कुछ कुछ अच्छा भी होता है, कुछ कुछ उतना अच्छा वर्क भी नहीं करता है। एंड नो स्ट्रिप जो है वो मैं महीने में दो बार यूज़ करती हूँ। एंड जो चारकोल वाला है वो बहुत अच्छा है, वो बहुत अच्छे से रिमूव भी करता है। एंड मुझे थोड़ा सा भूख भी लग गई थी बीच में, तो यहाँ पे मैं छत्तू का शरबत पी रही हूँ। समर के टाइम पे बॉडी को कूल रखता है, तो आप लोग भी पी सकते हो। और मेरे पास अभी 10 से 15 मिनट टाइम है, तो यहाँ पे मैं चार्जर का कवर लगा रही हूँ। ये मैंने मिनीसो से ऑर्डर दिया था और ये कितना प्यारा लग रहा है, क्योंकि न्यू फ़ोन है, न्यू चार्जर है, तो सब कुछ अच्छा होना चाहिए। और मुझे ये सारे चीज़ का बहुत ज़्यादा शौक है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताना। क्यूट तो लग रहा है ना, पूरा पिंटरेस्ट वाइब दे रहा है। और अभी मैंने ड्रेस भी चेंज कर लिया है क्योंकि मुझे अंडर आर्म का waxing करना है। और यहाँ पे नोज स्ट्रिप मैंने रिमूव कर लिया है। ये थोड़ा सा वाइट ही, थोड़ा सा ग्रीन कलर का है, इसलिए समझ में नहीं आ रहा है, पर सेवेंटी परसेंट तक इसमें वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स मेरा रिमूव हुआ है। और आप लोगों को पता है पहले से मेरा अंडर आर्म का जो डार्कनेस था थोड़ा कम हुआ है। अभी भी टेक केयर कर रही हूँ, होप सो कि और अच्छे से ये क्लीन हो जाए। और यहाँ पे मैं स्ट्रिप यूज़ करूँगी अंडर आर्म का waxing के लिए। अंडर आर्म का स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, तो आफ्टर waxing ज़रूर एलोवेरा जेल यूज़ करना ताकि हाइड्रेट रहे। और अब करेंगे अपना शावर रूटीन। नहाने के बाद अब मैं स्किन केयर करूंगी, पर उससे पहले पानी भी पी लूँ क्योंकि बॉडी को हाइड्रेट रखना इम्पॉर्टेंट है। एंड यहाँ पे मैं माइक्रोफाइबर टॉवल यूज़ कर रही हूँ, इससे जितना भी एक्सेस हेयर में वाटर रहता है वो सोख हो जाता है बहुत ही क्विकली। और अब मैं अपने हेयर को हेयर ड्रायर करने से पहले नारियल का सीरम अप्लाई करूंगी ताकि हेयर को प्रोटेक्ट भी मिले और हेयर के लिए बहुत अच्छा सीरम है, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो।
मेरा कैट का अभी तबीयत थोड़ा सा ख़राब है क्योंकि उसका बॉडी का इन्फेक्शन थोड़ा सा बढ़ गया है, इसलिए पूरा ट्रिम कर दिया है। आई होप इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाए। जिस दिन मैं waxing करती हूँ उस दिन मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपना बॉडी को मॉइस्चराइजर रखने की कोशिश करती हूँ। तो मेरे पास बॉडी ऑयल नहीं है तो यहाँ पे मैं फेस ऑयल यूज़ कर रही हूँ, बॉडी लोशन के साथ मैं मिक्स करके लगा रही हूँ ताकि बहुत अच्छे से मॉइस्चराइजर रहे, हाइड्रेट रहे। और मेरा बॉडी लोशन ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है, मुझे फिर से रीपर्चेस करना पड़ेगा। एंड विस केयर का बॉडी लोशन बहुत अच्छा है तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हो। जिस दिन मैं फेस सेविंग करती हूँ उस दिन मैं सीट मास्क लगाती हूँ। और आज तो मैं न्यू टाइप का सीट मास्क यूज़ कर रही हूँ, बबल वाला। ये बबल सीट मास्क है, मीशो से मैं लेके आई थी। ये मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। वैसे तो नॉर्मली मीशो का ही सीट मास्क मैं यूज़ करती हूँ और बहुत अच्छा होता है। एंड इसको लगाने के बाद ही जस्ट जो बबल वाला जो चीज़ है वो शुरू हो गया, जैसे इनो में झाग बनना शुरू हो जाता है वो एग्जैक्टली वैसे ही हुआ। और आप लोग देख सकते हो। और ये ना थोड़ा गुदगुदी भी मुझे हो रहा है, ये मैं फर्स्ट टाइम लगा रही हूँ, पर अभी ना मुझे डर लग रहा है, पता नहीं क्या ही होगा। पर इसको पंद्रह मिनट रखना है, उसके बाद उतार देना है। अब पंद्रह मिनट हो गया है और इसको मैंने निकाल लिया है। पर मज़ा बहुत आया मुझे, बहुत सूदिंग था। बट इसमें बहुत सारा सीरम है तो मैं अपना फिट केयर भी कर लूँ, वेस्टेज क्यों करूँ, पैसा तो लगा है ना। तो अच्छे से इसको निचोड़ निचोड़ के मैंने अपना फीट पे लगा लिया ताकि मेरा फीट भी हाइड्रेट हो जाए, इसको भी तो केयर की ज़रूरत है। जिस दिन मैं सीट मास्क यूज़ करती हूँ उस दिन मैं सीरम नहीं लगाती हूँ फेस में, क्योंकि सीरम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सीट मास्क में ऑलरेडी इतना सीरम रहता है जो पेनिट्रेट होता है, पंद्रह मिनट बीस मिनट स्किन में रहता है। तो उसके बाद मैं डायरेक्ट मॉइस्चराइजर ही लगाती हूँ। मार्स का ये न्यू लिप बाम बहुत अच्छे से लिप को हाइड्रेट करता है, एक टिंट इफेक्ट भी देता है। मेरा हेयर अभी भी ड्राई नहीं हुआ है तो अब हेयर ड्रायर से मैं अपने हेयर को ड्राई करूँगी। और मैं डाइसन का हेयर ड्रायर यूज़ करती हूँ, इससे हेयर डैमेज नहीं होता है। और मैं कूलिंग इफेक्ट ही ज़्यादा करती हूँ, ज़्यादा हॉट एयर में नहीं लेती हूँ, कूल एयर से आराम से हो जाता है। अब मैं अपना हेयर का स्प्लिटन को रिमूव करूँगी। ये है स्प्लिटन ट्रिमर, बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छे से हेयर का जितना भी स्प्लिटन है रिमूव कर देता है। और इसको मैं मंथ में एक बार ही यूज़ करती हूँ। इसको हमेशा ड्राई हेयर में ही करना है, कभी भी गीला बाल में करना नहीं है।
स्प्लिट एंड रिमूव करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हेयर के लिए। हेयर हेल्दी रहता है, ग्रोथ अच्छा रहता है, आपका हेयर डैमेज नहीं रहता है और हेयर बहुत ज़्यादा स्मूथ भी रहता है। आप घर पे भी निकाल सकते हो, कोई भी सीजर से भी आप अच्छे से देख के स्प्लिटन को भी निकाल सकते हो। वैसे तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये ट्रिमर से, क्योंकि स्प्लिटन ट्रिमर से बहुत ही ईजीली निकल जाता है। मंथ पे एक बार Hair spa घर पे ही किया करें और अपने स्प्लिटन को रिमूव किया करें, उससे हेयर का क्वालिटी हो वो अच्छा रहेगा, हेयर हेल्दी और अच्छा दिखेगा। गाइज याद है आपको नहाने से पहले मैं चार्जर को जो कवर लगा रही थी वो फाइनली लग गया है और इसका लुक देखो कितना क्यूट है, पूरा पिंटरेस्ट लुक दे रहा है। मैंने सोचा न्यू मोबाइल लिया है, न्यू मोबाइल का न्यू कवर लगा लिया है तो न्यू मोबाइल का चार्जर क्यों ऐसा रहे, तो मैंने चार्जर का कवर भी लगा लिया है और ये कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है। वैसे मुझे ये सारी चीज़ बहुत पसंद आता है, क्यूट क्यूट चीज़ें, तो मैंने लगा लिया। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। फोर मंथ पहले मैंने अपने स्किन केयर के लिए कुछ प्रोडक्ट ऑर्डर दिया था जो कि मुझे अब जाके रिसीव हुआ है फोर मंथ बाद। और मैंने तो एकदम छोड़ ही दिया था उम्मीद कि मुझे कोई भी प्रोडक्ट अब मिलने वाला है, क्योंकि इंडिया के बाहर से ये आ रहा था, शिपिंग हो रही थी और मैंने आशा ही छोड़ दिया था, क्योंकि इसका कस्टमर केयर में भी मेल कर रहे थे, वहाँ से भी कोई आंसर नहीं हो रहा था। बट फाइनली मुझे रिसीव हुआ है और ये है Korean skin care product. Yes guys, मुझे बहुत शौक था कि मैं स्किन केयर ट्राई करूँ कोरियन का, ताकि मुझे भी तो पता चले कि एक्चुअल में स्किन में क्या वर्क करता है। I know Korean जैसा तो स्किन नहीं होगा क्योंकि मेरा जेनेटिक अलाउ नहीं करता है, बट जो जो बहुत ज़्यादा हाई प्रोडक्ट था मैंने वही तीनों प्रोडक्ट को ऑर्डर दिया है ताकि मुझे इतना पता चले कि स्किन कितना हेल्दी रहता है, क्या क्या बेनिफिट मिलता है। सो, यहाँ पे मैंने जिंजर टोनर ऑर्डर दिया और एक सनस्क्रीन और यहाँ पे नियासिनामाइड सीरम। आई होप अच्छा वर्क करे क्योंकि इसका वेबसाइट से जाके मैंने ऑर्डर दिया है। इंडिया में भी बहुत सारा ये पेज में मिलता है बट वो फेक भी हो सकता है और मैं ट्रस्ट नहीं करती हूँ, इसलिए इसका जो कोरियन का जो ब्रांड था, जो वेबसाइट था, उसी से ही मैंने ऑर्डर दिया है एंड फाइनली रिसीव हुआ है। सारे चीज़ों प्रोडक्ट को यूज़ करूँगी, उसके बाद मैं आप लोगों के साथ इसका रिव्यू SHARE करूँगी। तो न्यू मंथ है तो न्यू मंथ में न्यू स्किन केयर अब मैं शुरू करने वाली हूँ और देखते हैं इसका रिजल्ट क्या है। आज मुझे अपना MONTHLY BEAUTY ROUTINE SHARE करके आप लोगों के साथ बहुत अच्छा लगा एंड आप लोग भी बहुत इजीली इसको फॉलो कर सकते हो और बहुत ही budget friendly भी है। सो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और मुझे ढेर सारा प्यार देना। फिर मैं मिलती हूँ बहुत अच्छा सा न्यू न्यू वीडियो के साथ। मेरा वैसे भी बहुत सारा लाइनअप है वीडियो, तो आप लोग देखते रहो, इंजॉय करते रहो और मुझे प्यार देते रहो। बाय।